So, Hi guys, आज बात कने वाले हैं Xiaomi स्मार्टफोन ब्रेंड के बार में जो की लाँच कने वाला है Redmi 9 स्मार्टफोन और यह स्मार्टफोन अंडर 8,000 रुपीज में बैस्ट है और यह स्मार्टफोन इंडिया में बहुत जल्द लाँच होने वाला है तो इसमें मिलेगा आपको 6.22 इंचिस की Full HD Plus IPS LCD डिस्पले और इसमें मिलेगा आपको Corning Gorilla Glass 5K Protection, Water Drop Notch 414 का PPI और इस फोन में आपको Bezels भी बहुत कम देखने को मिलने वाले हैं क्योंकि इस फोन में मिल जाता आपको 90% का Screen to Body Ratio तो चलिए अब बात करते हैं Redmi 9 स्मार्टफोन के performance के बारे में तो इसमें मिलेगा आपको MediaTek Helio G70 के चिपसेट और ये चिपसेट powerful है इसमें आप normally gaming वगएरा बहुत अराम से कर सकते हैं बढ़ अगर आप high level का gaming करना चाते हैं तो ये स्मार्टफोन उस लेवल का नहीं है कि आपको high level की gaming करा सके तो चलिए अब बात करते हैं Redmi 9 स्मार्टफोन के RAM और storage के बारे में तो इसमें मिलने वाला आपको दो विरेंट पहला विरेंट होने वाला है 3G RAM 32GB storage और दूसरा विरेंट होने वाला है और बात की जाए इस फोन के front camera के बारे में तो इसमें मिलेगा आपको 13MP का selfie camera और आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करना बिलकुल ना भूले तो चलिए अब बात करते हैं Redmi 9 स्मार्टफोन के battery के बारे में Android 10 तो चलिए अब बात करते है Redmi Note 9 स्मार्टफोन के expected launch date के बारे में तो ये स्मार्टफोन मार्स के मन्त में लाँच होने वाला है और बात कीजाए इस फोन के price के बारे में तो 3GB RAM 32GB storage वाले वेरेंट का price होने वाला है 7999 रुपीस और गाइस ये price अभी official नहीं है ये मैंने leaks और rumors के हिसाब से बताया बड़ अगर ये स्मार्टफोन इस price पे launch होता है तो ये स्मार्टफोन best होगा और गाइस आपको क्या लगता है ये स्मार्टफोन किस price पे launch हो सकता है इंडिया में प्लिस comment box में मुझे जरूर बताएं और वीडियो चलेगी हो तो like कीजिए, share कीजिए comment करके मेरे को जरूर बताना है कि इस phone में आपको कौन से feature जाद अच्छा लगा और subscribe कीजिए मेरे channel को bell icon हो क्लिक कीजिए जिससे कि आपको मेरी more videos की notification सबसे पहले मिल जाएगी तो मिलता हूँ अगले वीडियो में जय हिंत बन्ने मातरम